हेलो स्टूडेंट्स, आपका स्वागत है R.S maths classes में। तो देखिए, आपकी जो संडे से क्लासेस होने वाली हैं मैथ्स फिजिक्स की, उसमें जो है आपके इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस कराए जाएंगे। और जो मैथ के क्वेश्चंस हैं वो मैं हंड्रेड क्वेश्चंस कराऊंगा। कितने क्वेश्चंस कराऊंगा भाई? हंड्रेड क्वेश्चंस। और उन्हें अच्छे से कर लेना। आपके जो हैं eighty to ninety percent marks जो हैं मैथ में उन्हीं से सिक्योर हो जाएंगे। ठीक है, देखिए मैं अपने बारे में बता दूं, मैं पाँच साल से जो है प्रीवियस फाइव ईयर से मैथ्स एंड फिजिक्स पढ़ा रहा हूं इलेवेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स को। तो भाई मुझे पता है क्वेश्चंस कहाँ से बनते हैं। ठीक है, क्वेश्चंस जो हैं कहाँ से बनते हैं वो सब मुझे पता है। तो देखिए, सबसे पहले मैं उन स्टूडेंट्स को बताना चाहूँगा जो चैनल को देखते तो हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दो और अपने जो फ्रेंड्स लोग हैं उनके पास इस चैनल को जो है पहुंचाइए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स हमसे जुड़ सकें और हमें भी मोटिवेशन मिले और आपको भी मोटिवेशन मिले। तो देखिए, आज मैं आपके लिए derivatives और इंटीग्रल के जो फॉर्मूले लेके आया हूँ उन्हें मैं क्लास में नहीं करा पाऊँगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ही कराने होंगे। तो जो बेसिक होगा थोड़ा बहुत वो बेसिक मैं करा दूंगा और जो क्वेश्चंस हैं वो भी क्वेश्चंस कराए जाएंगे। हंड्रेड क्वेश्चंस लेके आऊँगा आपके लिए। ठीक है, और जो हंड्रेड क्वेश्चंस की जो सीरीज है वो आपकी संडे से डेफिनेटली आनी ही आनी है, और फिजिक्स भी। ठीक है, तो देखिए derivatives क्या होते हैं। जैसे x की पावर n का जो डेरिवेटिव होता है वो क्या होता है, x की पावर n का होता है n into x की पावर n minus one, या फिर आप ऐसे बोल सकते हो कि x की power n plus one upon n plus one का डेरिवेटिव क्या होता है, x की पावर n। और जो x की पावर n का जो इंटीग्रल होता है वो क्या होता है, x की power n plus one upon n plus one plus c. X का डेरिवेटिव क्या होता है, एक होता है। क्या होता है, एक। यहाँ आप बोल सकते हो कि एक का जो डेरिवेटिव इंटीग्रल होता है वो क्या होता है, x होता है। ठीक है, इंटीग्रल जो होता है डेरिवेटिव का उल्टा होता है और डेरिवेटिव इंटीग्रल का एक दूसरे के लिए अपोजिट होते हैं। ठीक है, तो साइन एक्स का क्या होता है अवकलन, कॉस एक्स, यानी डेरिवेटिव क्या होता है, कॉस एक्स। और जो कॉस एक्स का जो होता है वो होता है साइन एक्स। और कॉस एक्स का समाकलन या अवकलन बोलना चाहो, अवकलन क्या होता है, माइनस कॉस एक्स का साइन एक्स या कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स। और जो साइन एक्स का समाकलन होता है वो होता है minus cos x. Tan x, tan x का अवकलन होता है आपका सेक स्क्वायर एक्स, और सेक स्क्वायर एक्स का समाकलन होता है टेन एक्स।
माइनस कॉट एक्स बोल दो या कॉट एक्स, कॉट एक्स का जो समाकलन होगा वो क्या होगा आपका, सॉरी कॉट एक्स का जो अवकलन होगा वो क्या होगा, माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स, या फिर आप, आप ऐसे बोल सकते हो कि minus cot x equal to cosec square x, ठीक है। और कोसेक एक्स स्क्वायर एक्स का जो समाकलन होगा वो क्या होगा, माइनस कॉट एक्स, ठीक है। सेक एक्स का जो आपका अवकलन होता है सेक एक्स का, वो क्या होता है, सेक एक्स का अवकलन होता है sec x into tan x, क्या होता है भाई, sec x into tan x, ठीक है। तो sec x into tan x होता है, इसे आप कल याद कर लेना, sec x into tan x, अरे भाई इरेजर कहाँ गया, हाँ sec x into tan x. और आप sec x into tan x का जब समाकलन करोगे तो वो क्या होता है, सेक एक्स, क्या होता है, सेक एक्स, ठीक है। कोसेक एक्स का जो अवकलन होता है वो होता है minus cosec x into cot x, और cosec x into cot x का समाकलन क्या होता है, minus cosec x. Sine inverse x का जो अवकलन होता है वो होता है one upon root one minus x square. वहाँ आप उल्टा बोल सकते हो कि one upon root one minus x square का जो समाकलन होता है वो क्या होता है, साइन इनवर्स एक्स। यहाँ आप बोल सकते हो कॉस इनवर्स एक्स का जो अवकलन होता है वो होता है minus one upon root one minus x square. वहाँ आप बोल सकते हो इंटीग्रल में आप उस इसका अपोजिट यानी minus one upon root one minus x square का जो समाकलन होता है वो क्या होता है, cos inverse x plus c, ठीक है। देखो प्लस सी क्यों लिखते हैं हम, प्लस सी इसलिए लिखते हैं कि ये डेफिनेट नहीं है, ये डेफिनेट नहीं है। क्या है, हम आ, आपको पढ़ा रहे हैं इनडेफिनेट जो समाकलन है वो, ठीक है। आगे देखो टेन इनवर्स एक्स का जो समाकलन होता है वो होता है one upon one plus x square, और यहाँ आप उल्टा बोल सकते हो कि one upon one plus x square का जो समाकलन होता है वो क्या होता है, tan inverse x plus c. Cot inverse x का इसका उल होता है minus one upon one plus x square, समाकलन क्या होता है, minus one upon one plus x square का cot inverse x. Sec inverse x का जो होता है वो होता है आपका one upon x under root x square minus one, और वहाँ आप उल्टा बोल सकते हो कि one upon x under root x square minus one का जो समाकलन होता है वो क्या होता है, sec inverse x. Cosec inverse x का जो अवकलन होता है वो होता है minus one upon x under root x square minus one, और जो समाकलन करोगे तो one upon minus one upon x under root x square minus one का जो समाकलन होगा वो क्या होगा, कोसेक इनवर्स एक्स। ई की पावर एक्स, देखो अवकलन भी समान होता है इसका और समाकलन भी, ई की पावर एक्स का क्या होता है, ई की पावर एक्स ही होता है। यहाँ आप बोल सकते हो लॉग एक्स का जो समाकलन होता है वो होता है वन अपॉन एक्स, और यहाँ वन अपॉन एक्स का जो समाकलन होगा वो क्या होगा, लॉग एक्स। यहाँ आप बोल सकते हो देखो ए की पावर एक्स, ए की पावर एक्स का जो अवकलन होता है वो होता है ए की power x upon log a, या फिर ऐसे बोल सकते हो कि ए की power x upon log a का जो अवकलन होता है वो क्या होता है, ए की पावर एक्स। तो जो ए की पावर एक्स का समाकलन होता है वो क्या होता है, ए की power x upon log a. तो देखिए इन सभी फॉर्मूलों को आप जो हैं स्क्रीनशॉट लेके लिख लो, इन्हीं पर बेस्ड क्वेश्चंस कराए जाएंगे आपके इंटीग्रल, समाकलन और जो अवकलन है उनके। और देखो जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो मैं बोर्ड पर ही कराऊंगा, यहाँ सिर्फ आपको फॉर्मूले दिए जाएंगे और जो फॉर्मूले हैं वो पूरे फॉर्मूले जो बेसिक है वो क्लियर करा दिया जाएगा स्क्रीन पर, और जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो कहाँ, बोर्ड पर, ठीक है। फेस टू फेस क्वेश्चंस करेंगे हम लोग। तो ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को अपने स्टूडेंट्स को जो है इसे शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स जुड़ सकें, ठीक है, ओके।